नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। मोदी की गारंटी के साथ 2024 का sankalp patra BJP ने किया जारी। घोषणा पत्र में जीरो बिजली बिल, यूसीसी का दावा, तीन करोड़ नए घर, वन नेशन वन इलेक्शन से लेकर PM Modi ने किए कई बड़े बड़े वादे। BJP के घोषणा पत्र पर विपक्ष ने उठाए सवाल। राहुल गांधी ने कहा बेरोजगारी महंगाई का तो जिक्र ही नहीं, तो किसी ने कहा जुमला पत्र, तो किसी ने घोषणा पत्र को कहा झूठा और धोखेबाज। शराब वाले केस में केजरीवाल की गिरफ्तारी सही या गलत, केजरीवाल की याचिका पर कल होगी सुप्रीम सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट पर सभी की नजर, तो कल ही केजरीवाल की न्यायिक हिरासत हो रही है खत्म। बॉलीवुड एक्टर SalmanKhan के घर के बाहर चार राउंड फायरिंग, पुलिस जांच में जुटी। लॉरेंस बिश्नोई के भाई ने ली फायरिंग की जिम्मेदारी और कहा अभी तो पिक्चर बाकी है। ईरान ने 150 मिसाइल 200 ड्रोन से किया इजराइल पर हमला, बचाने उतरे अमेरिका और ब्रिटेन। भारत ने अपनाया सख्त रवैया, ट्रैवल न करने की दी सलाह। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात BJP के sankalp patra की। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर BJP ने आज अपना घोषणा पत्र यानी कि sankalp patra जारी कर दिया है। इस घोषणा पत्र को BJP ने मोदी की गारंटी नाम दिया है। घोषणा पत्र में BJP ने आने वाले पांच सालों में वो जनता के लिए क्या-क्या काम करेंगे और उनका रोड मैप क्या होगा, इसकी जानकारी दी गई है। हर वर्ग का खास ध्यान रखा गया है। इस मौके पर PM Modi ने कहा कि ये sankalp patra viksit Bharat के चार मजबूत स्तंभों युवा, नारी शक्ति, गरीब और किसान को सशक्त करता है। sankalp patra जारी करते हुए PM Modi ने कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन का सपना साकार करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर बात करते हुए पीएम ने कहा कि आज देश के लिए यूसीसी आवश्यक है और इसे लागू किया जाएगा। पीएम ने कहा कि भ्रष्टाचार पर कड़ी कार्रवाई जारी रहेगी, गरीब और मध्यम वर्ग के हक छीनने वाले जेल जाएंगे, ऐसे ही कार्रवाई होती रहेगी। साथ ही कई बड़े-बड़े ऐलान PM Modi की तरफ से किए गए। PM Modi जो संकल्प लेते हैं उसे पूरा जरूर करते हैं, पर इस बार के संकल्प पत्र में जो वादे किए गए हैं वो कैसे BJP को अब की बार 400 पार का रास्ता दिखाएगा?
देखिए, सही जो दिशा इस देश को देना चाहिए वो सारी बातें इस sankalp patra पे है। दो तीन मुद्दे जो राजनीति की दृष्टि से वोट लेने वाले, जिसको कह सकते हैं जनता को पसंद आएंगे, खास करके भारतीय जनता पार्टी के वोटर्स को, वो यूसीसी है, वन नेशन वन इलेक्शन है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री मोदी की जो अलग-अलग योजनाओं के बारे में आज ऐलान किया गया, वो सारी चीजें ऐसी है जो हिंदुस्तान को थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी अगले पांच साल में बनाने के लिए काफी है। अब प्रधानमंत्री का अपना ट्रैक रिकॉर्ड है, घोषणा पत्र, manifesto कई सारी पार्टीज की आ चुकी हैं, लेकिन इतना ज्यादा जिसको कह सकते हैं कि लोगों का विश्वास उस पर नहीं उभर पाया। मीडिया में भी वो बातें आई और चली गई, लेकिन आज दिन भर देखिए तमाम मीडिया इस sankalp patra के ऊपर ही डिस्कस भी कर रहा है। और सबसे बड़ी चीज, इस sankalp patra का जो नाम दिया गया है मोदी की गारंटी। तो प्रधानमंत्री मोदी ने ये घोषणा पत्र, ये sankalp patra जारी करके ये कहा है कि ये मेरी गारंटी कि ये सारे काम हम करेंगे। और क्रेडिबिलिटी के मापदंड पे प्रधानमंत्री मोदी सबसे ऊपर है और इसीलिए ये जो sankalp patra आया है उससे विपक्षी बेचैन हो गए हैं।
मतलब मोदी की गारंटी मतलब गारंटी होने की गारंटी।
यस,
तो BJP की तरफ से आज manifesto जारी कर दिया गया। बड़ी बात यह है कि BJP का ये घोषणा पत्र राजनाथ सिंह की अध्यक्षता वाली 27 सदस्यों की कमेटी ने तैयार किया है। इसके लिए आम लोगों से भी सुझाव मांगे गए थे। 15 लाख से ज्यादा सुझाव मिले थे, पर जैसे ही पीएम मोदी ने अपना sankalp patra जारी किया, विपक्ष ने सवाल उठाना शुरू कर दिया। विपक्ष ने इस घोषणा पत्र को सिरे से खारिज कर दिया। राहुल गांधी ने कहा कि BJP के manifesto और नरेंद्र मोदी के भाषण से दो शब्द गायब हैं, महंगाई और बेरोजगारी। कांग्रेस की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया गया। पवन खेड़ा ने BJP के घोषणा पत्र को लेकर कहा कि आपने 2014 में जो कहा था, आपने 2019 में उसका हिसाब नहीं दिया और 2019 में नए जुमले गढ़ दिए और अब 2024 में आप 2047 की बात कर रहे हैं। तो तेजस्वी यादव भी सामने आए, उन्होंने कहा इस घोषणा पत्र में कुछ नहीं है, सिर्फ इधर उधर की बातें हैं। आम आदमी पार्टी के sankalp patra को लेकर बड़ा बयान सामने आया, उन्होंने जुमला घोषित कर दिया। तो वहीं प्रियंका गांधी वाड्रा, मल्लिकार्जुन खड़गे से लेकर तमाम विपक्ष के नेताओं ने BJP के sankalp patra पर सवाल खड़े किए हैं। क्यों विपक्ष को दिक्कत हो रही है?
देखिए, जो विपक्ष की तरफ से विरोध जताया जा रहा है, जो क्रिटिसिज्म होना चाहिए, वो स्तरहीन है। अब कोई संकल्प पत्र निकलता है तो आप उसके जो अगर आप क्रिटिसिज्म भी आपको करना है उसके लिए अच्छे तर्क होने चाहिए। आपको बताना चाहिए कि प्रधानमंत्री मोदी ने ये वादा किया है, ये वादा पॉसिबल नहीं है। जैसे एक लाख रुपए कांग्रेस ने कह दिया एक लाख रुपए हर महिलाओं को दिया जाएगा, वो पॉसिबल नहीं है। क्रिटिसिज्म आया, कैलकुलेट किया लोगों ने कि इतने पैसे कहां से आएंगे। तो आप क्रिटिसाइज भी करते हो तो उसका भी कोई स्तर होना चाहिए। ये तो जुमलेबाजी की तरह आपने क्रिटिसाइज कर दिया, इसमें ये नहीं है, उसमें वो नहीं है, तमाम तरह की चीजें। कांग्रेस पार्टी की तरफ से कहा गया कि 2014 में जो आपने कहा उसका हिसाब किताब आपने 2019 में नहीं दिया। अच्छा, हिसाब किताब नहीं दिया और सीटें बढ़ गई। आप क्या बोलते हो, कभी-कभी उसको खुद भी सुनना चाहिए। अगर प्रधानमंत्री मोदी ने 2014-2019 के बीच में कोई काम नहीं किया, वादे पूरे नहीं किए, तो 2019 में 272 से सीटें बढ़ के 303 कैसे पहुंच गई भारतीय जनता पार्टी की अकेली? तो ये विपक्ष जान रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी की क्रेडिबिलिटी बड़ी हाई है और इसीलिए जो भी संकल्प लिया जा रहा है उसको कुतर्क के सहारे उसको क्रिटिसाइज करने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। ये क्रिटिसिज्म जनता के गले नहीं उतरेगा।
जी, अब बात करते हैं दिल्ली के भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की, जिनके लिए कल का दिन काफी ज्यादा अहम है। सभी की निगाहें सुप्रीम कोर्ट पर टिकी है। दरअसल केजरीवाल ने शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी की गिरफ्तारी को वैध ठहराने वाली दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है, जिस पर कल जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच सुनवाई करेगी। साथ ही केजरीवाल की न्यायिक हिरासत भी पंद्रह अप्रैल को ही खत्म हो रही है, तो कल ही केजरीवाल को राउज एवेन्यू कोर्ट में भी पेश किया जाएगा और यहां भी उन्हें बेल देने की मांग की जा सकती है। कल का दिन केजरीवाल के लिए कितना अहम?
देखिए, केजरीवाल के लिए कल डबल टेस्ट है और इस टेस्ट में दोनों ही जगह केजरीवाल को मुंह की खानी पड़ेगी, ऐसा लग रहा है। वो क्यों? क्योंकि जिस तरह के तर्क कोर्ट के अंदर दिए जा रहे हैं, जिस तरह से आपने दिल्ली हाई कोर्ट के वर्डिक्ट को चैलेंज किया है, उसमें कोई नई बात नजर नहीं आ रही। कोर्ट के अंदर पॉलिटिकल भाषण देने से, इमोशनल बातें करने से और तरह-तरह के गुहार लगाने से कि हमें प्रताड़ित किया जा रहा है, मैं नेशनल पार्टी का एक नेशनल लीडर हूं, मैं चीफ मिनिस्टर हूं, मुझे इस दौरान जब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू था उस दौरान गिरफ्तार किया गया। ये दलीलें काम नहीं करेंगी, ना लोअर कोर्ट में ना हाई कोर्ट में। तो अगर ये वहाँ इन कोर्ट्स के अंदर ये दलीलें काम नहीं की तो सुप्रीम कोर्ट में भी इसकी कोई गुंजाइश नज़र नहीं आ रही है। रही बात इनके एक्सटेंशन की, जिस तरीके से ईडी ने केजरीवाल को घेरा है तो अभी उनके तिहाड़ से निकलने का की जो संभावना है वो बिल्कुल ही नगण्य है।
जी, अगली खबर में बात बॉलीवुड एक्टर सलमान खान से जुड़ी, जिनके घर पर सुबह सुबह ओपन फायरिंग की गई। सलमान खान के बांद्रा स्थित गैलेक्सी अपार्टमेंट के सामने सुबह पांच बजे फायरिंग की गई। दो बाइक सवारों ने चार राउंड फायर किए। जिस वक्त फायरिंग हुई उस वक्त सलमान अपने घर में ही थे। इस घटना के बाद महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने सलमान खान से फोन पर बातचीत की है। सलमान के घर के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई। तो वहीं सलमान खान के घर पर हुई फायरिंग की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई के भाई ने ली है। लॉरेंस का भाई अनमोल अमेरिका में है। उसने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए सलमान के घर के बाहर हुई फायरिंग की जिम्मेदारी ली। साथ ही धमकी देते हुए कहा कि ये हमला सिर्फ आपको ट्रेलर दिखाने के लिए किया गया है, ये हमारी पहली और आखिरी चेतावनी है, अभी भी एक पिक्चर बाकी है। क्या जानबूझ के सलमान खान को परेशान किया जा रहा है?
देखिए, सलमान खान और बिश्नोई गैंग के साथ बहुत पुराना रिश्ता है। ये मामला ब्लैक बक, वो हिरन वाला मामला जो है, तब से चला आ रहा है। बिश्नोई ने अपने इंटरव्यू में साफ-साफ कहा था कि आपने जिस काले हिरन की हत्या की है उसके लिए आप हमारे गांव आए, हमारे मंदिर में आकर के माफ़ी मांग लें, मामला खत्म हो जाएगा। लेकिन सलमान खान ने ऐसा नहीं किया और इस तब से ये धमकी देने का सिलसिला जो है वो जारी है। अब सलमान खान की सुरक्षा उस धमकी के बाद से ही वाई प्लस कर दी गई, लेकिन आज जो सवेरे सवेरे हुआ है वो कई सारे सवाल खड़े कर रहा है। बिश्नोई ने अमेरिका में बैठ के उसके भाई ने ये तो ले लिया कि भाई हमने कराया है, लेकिन इंतज़ार करना चाहिए पुलिस इन्वेस्टिगेशन का, क्योंकि CCTV फुटेज में ये तमाम लोग आ चुके हैं जिन लोगों ने गोलियां चलाई। पुलिस ने बताया कि कोई हत्या करने के अंदेशे से कोई हमला नहीं किया गया, एक मैसेज, एक चेतावनी के रूप में इस हमले को देखा जा रहा है। अब पुलिस को ये तय करना है, उनको ढूंढ निकल के ये बताना पड़ेगा कि वाकई बिश्नोई गैंग ने ये काम किया या फिर इसके पीछे कोई और कहानी है।
जी, अब बात करते हैं आज की आखिरी खबर की। ईरान ने इजराइल पर हमला कर एक नए युद्ध की शुरुआत कर दी है। ईरान के इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स ने इजराइल पर दर्जनों मिसाइल और ड्रोन से हमला कर दिया। इस हमले से पूरी दुनिया अलर्ट पर है। ईरान ने इस हमले को ऑपरेशन टू प्रॉमिस नाम दिया है। ईरान का कहना है कि हमला इसराइल के अपराधों की सजा है। दरअसल सीरिया में ईरान के वाणिज्य दूतावास पर एक हमले में ईरानी सैन्य कमांडर की मौत हो गई थी। हमले का आरोप इसराइल पर लगा, जबकि उसने इसे मानने से साफ-साफ इनकार कर दिया। ईरान ने धमकी दी थी कि वो बदला लेगा, तो वहीं भारत ने कहा है कि वो इसराइल और ईरान के बीच बढ़ते संघर्षों को लेकर अत्यंत चिंतित है। साथ ही भारत ने तनाव कम किए जाने की अपील भी की है, जिसकी <clears throat> जिसका डर था उसकी शुरुआत भी हो गई है। क्या कुछ जानकारी आ रही है?
देखिए, अगला 24 घंटे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इजराइल के अंदर इस हमले के बाद से एक वॉर कैबिनेट ने डिसीजन लिया है और आईडीएफ को खुली छूट दे दी गई है कि आप रिटेलिएट करें। इजराइल ने ऐलान कर दिया है कि हम इस हमले का करारा जवाब देंगे। अब क्या है इसके पीछे की कहानी? आपने बताया किस तरह से दूतावास के ऊपर हमला हुआ था। ईरान अब तक इजराइल के ऊपर प्रॉक्सीज के जरिए हमला करता आया। ये हमास, ये क्या है? ये ईरान द्वारा फंडेड है। हिजबुल्लाह है, ईरान फंडिंग करता है। हूती विद्रोही है, उसको भी ईरान फंडिंग करता रहा है। अब जिस हिसाब से जो ड्रोन्स और जिस तरीके से तैयारी की गई थी, जो हमास के आतंकियों ने हमला किया था, जिसकी वजह से गाजा में ये बवाल अब तक चल रहा है, उसको लेकर के भी उस समय सवाल उठे थे कि भाई ईरान का इसमें रोल क्या है। अब एक एम्बेसी के अंदर हमला होता है, आपने साढ़े तीन सौ मिसाइल्स और ड्रोन से आपने हमले किए। दिक्कत क्या हुई? 99% हमलों को इजराइल के डिफेंस ने नेस्तो नाबूद कर दिया वो, लेकिन एक परसेंट मिसाइल जो है वो डिफेंस इंस्टॉल्स के ऊपर वो गिरा है। वीडियोस बाहर हैं। इजराइल की इज्जत जो है वो दांव पे लग गई है। अब इजराइल ने ये कहा है कि वो जवाबी कार्रवाई करेगा। पूरी दुनिया अलर्ट पे है, क्योंकि अगर इजराइल और ईरान के बीच युद्ध शुरू हो जाता है तो इस आग में पूरा का पूरा वेस्ट एशिया उसमें शामिल हो जाएगा। ना कुछ करते हुए भी अमेरिका और नाटो को इसमें हिस्सेदार बनना पड़ेगा। और इसीलिए बाइडन साहब की तरफ से ये कहा गया है कि हम आपके साथ हैं जब तक आप डिफेंसिव मोड में हैं। उन्होंने मना किया है कि आप इस पे हमला करें। देखने की बात क्या है, इजराइल किस आधार पे कितने अमाउंट में वो रिएक्ट करता है। रिएक्शन तो होगा, लेकिन वो कितना होगा? क्या इतना ज्यादा हो कि ईरान प्रवोक हो जाए? ये मत भूलिए, ईरान हो या इजराइल हो, दोनों के पास परमाणु शक्तियां हैं, दोनों के पास परमाणु बम है और इसीलिए ये मसला बेहद ही संगीन होता चला जा रहा है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।